नमस्कार, NEXT9NEWS देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। उत्तर प्रदेश में भीम आर्मी के चीफ chandrashekhar azad ravan पर हुए जानलेवा हमले के बाद सियासत गर्माती हुई दिखाई दे रही है। दरअसल आपको बता दें कि इस पूरे मामले पर अभी तक मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से कोई भी ना तो फैसला लिया गया, ना कोई प्रतिक्रिया सामने आई और ना ही कोई एक्शन लेता हुआ दिखाई दिया, जिसके बाद लगातार विपक्ष chandrashekhar azad पर हुए जानलेवा हमले के बाद सीएम योगी आदित्यनाथ से उनके इस्तीफे की मांग भी कर रहा है। आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस सीधे-सीधे chandrashekhar azad पर हुए हमले पर अपना विरोध जाहिर करती हुई नजर आ रही है। ऐसे में सवाल लगातार ये उठ रहा है कि बसपा सुप्रीमो mayawati का क्या कुछ रुख रहेगा। दरअसल आपको बता दें कि, अ, बसपा सुप्रीमो mayawati यानी कि बहुजन समाजवादी पार्टी की पहचान ही इस मुद्दे को लेकर है, इस, अ, कह सकते हैं कि इस स्पेशलिटी को लेकर है कि वो हमेशा दलितों यानी कि जो पिछड़ी जाति का वर्ग है उनके समर्थन में उतरता हुआ दिखाई देता है, क्योंकि खुद समाजवादी पार्टी, माफ कीजिए यहाँ पर बहुजन समाजवादी पार्टी की जो अध्यक्ष हैं यानी कि mayawati, वो खुद उसी समाज से आती है। और ऐसे में, अ, यहाँ पर अगर बात करें तो mayawati का chandrashekhar azad से वैसे भी खास रिश्ता रहा, क्योंकि जिस तरह से mayawati हमेशा से स-, दलित समुदाय का पक्ष उठाती हुई नजर आती हैं, तो ऐसे में chandrashekhar azad भी उन्हीं नेताओं में गिने जाते हैं। और इसीलिए chandrashekhar azad की अगर बात करें तो उन्होंने mayawati के साथ रहकर काफी ज्यादा काम किया है, या यूं कहें कि आज चंद्रशेखर जो कुछ भी है उसमें mayawati का बहुत बड़ा योगदान है। अब ऐसे में दावा ये किया जा रहा है कि जहां तमाम विपक्षी दल के नेता फोन करके या फिर, अ, यहां पर उनका हालचाल लेते हुए दिखाई दे रही हैं, तो वहीं ऐसे में क्या mayawati का भी ऐसा कोई रुख देखने को मिल सकता है? क्या mayawati, अ, गंभीर स्थिति में इस वक्त chandrashekhar azad को लेकर कोई फैसला ले सकते हैं? क्या वो उनसे मुलाकात कर सकते हैं? दरअसल आपको बता दें कि यहाँ पर जिस तरीके से अगर बात करें लगातार कयासों का दौर जारी है। वहीं दूसरी ओर अगर बात करें chandrashekhar azad की, तो chandrashekhar azad ने फिलहाल अपने समर्थकों से सीधे-सीधे अपील की है शांति बनाए रखने की। वहीं दूसरी ओर उन्होंने ये भी कहा है कि वो इस मामले में कानूनी रूप से कार्रवाई करेंगे। chandrashekhar azad ने ये भी कहा कि योगी सरकार तो मेरी जान लेना ही चाहती थी, लेकिन गनीमत रही कि मैं बच गया। ऐसे में सवाल लगातार ये उठ रहा है कि mayawati का chandrashekhar azad को लेकर क्या रुख रहेगा? क्या वो भी विपक्ष का समर्थन करती हुई दिखाई देंगी? जिस तरह से विपक्षी दल लगातार इसे एक बड़ी साजिश बता रहे हैं, क्या mayawati भी ऐसा कुछ करती हुई दिखाई देंगी? और यहाँ पर जो हमेशा से एक खास रिश्ता यहाँ पर chandrashekhar azad और mayawati के बीच देखने को मिला, यानी कि गुरु और शिष्य का जिस तरीके से अगर बात करें तो क्या mayawati यहाँ पर मुलाकात करने के लिए chandrashekhar azad के पास जा सकते हैं? दरअसल आपको बता दें कि इससे पहले पहलवान साक्षी मलिक, बजरंग पुनिया और सत्यव्रत काद्यान भी यहाँ पर मुलाकात करने के लिए अस्पताल गए थे। chandrashekhar azad का उन्होंने हालचाल लिया और सीधे सीधे ट्वीट करते हुए उन्होंने इस मामले में कड़ी से कड़ी जांच की मांग भी की है। mayawati को लेकर लगातार यही सवाल उठ रहा है कि क्या वो अब उनसे मुलाकात करने के लिए जा सकती हैं या नहीं। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। ऐसी ही तमाम अपडेट्स के लिए आप सभी देखते रहिए NEXT9news.